श्रीमद् भगवद गीता भावार्थ सहित अध्याय 4 ज्ञानकर्म संन्यासयोग श्लोक 1 अध्याय 4 ज्ञानकर्म संन्यासयोग श्लोक सगुण भगवान का प्रभाव और कर्मयोग का विषय। श्री भगवानुवाच ईमन विवस्वते योग प्रोक्तवान् व्ययम विवस्वान मनवे प्राह मनुरिक्ष्वाक्वे ब्रवीत। भावार्थ श्री भगवान बोले, मैंने इस अविनाशी योग को सूर्य से कहा था, सूर्य ने अपने पुत्र वैवस्वत मनु से कहा और मनु ने अपने पुत्र राजा इक्ष्वाकु से कहा। श्लोक 2 अध्याय 4 ज्ञानकर्म संन्यासयोग श्लोक एवं परंपरा प्राप्त में मां राजर्षयो विदु स कालेनेह महता योगो नष्टः परतप। भावार्थ है परतप अर्जुन, इस प्रकार परंपरा से प्राप्त इस योग को राजर्षियों ने जाना, किंतु उसके बाद वह योग बहुत काल से इस पृथ्वी लोक में
लुप्त प्राय हो गया। श्लोक 3 अध्याय 4 ज्ञान कर्म संन्यास योग। श्लोक स एवायं मया तेद्य योगः प्रोक्तः
पुरातनः भक्तोऽसि मे सखा चेति रहस्यम हेतुत्मम। भावार्थ तू मेरा भक्त और प्रिय सखा है, इसलिए वही यह पुरातन योग आज मैंने तुझको कहा है, क्योंकि यह बड़ा ही उत्तम रहस्य है अर्थात गुप्त रखने योग्य विषय है। श्लोक 4 अध्याय 4 ज्ञानकर्म संन्यासयोग श्लोक अर्जुन उवाच अपर भवतो जन्म पर जन्म विवस्वतः कथमेतद्विजानीया त्वमादौ प्रोक्तवानिति। भावार्थ अर्जुन बोले, आपका जन्म तो अर्वाचीन अभी हाल का है और सूर्य का जन्म बहुत पुराना है अर्थात कल्प के आदि में हो चुका था, तब मैं इस बात को कैसे समझें कि आप ही ने कल्प के आदि में सूर्य से यह योग कहा था। श्लोक 5 अध्याय 4 ज्ञानकर्म संन्यासयोग श्लोक श्री भगवानुवाच बहूनि में व्यतीतानि जन्मानि तव चार्जुन तान्यहं वेद सर्वाणि न त्वं वेत्थ परतप। भावार्थ श्री भगवान बोले, हे परंतप अर्जुन, मेरे और तेरे बहुत से जन्म हो चुके हैं, उन सबको तू नहीं जानता, किंतु मैं जानता हूँ। श्लोक 6 अध्याय 4 ज्ञानकर्म संन्यासयोग श्लोक अजोपि सन्नव्ययात्मा भूतानामीश्वरपि सन् प्रकृतिन स्वामधिष्ठाय संभवायात्ममायया। भावार्थ मैं अजन्मा और अविनाशी स्वरूप होते हुए भी तथा समस्त प्राणियों का ईश्वर होते हुए भी अपनी प्रकृति को अधीन करके अपनी योगमाया से प्रकट होता हूँ। श्लोक 7 अध्याय 4 ज्ञानकर्म संन्यासयोग श्लोक यदा यदा हि धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत अभ्युत्थानं धर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहं। भावार्थ हे भारत, जब जब धर्म की हानि और अधर्म की वृद्धि होती है तब तब ही मैं अपने रूप को रचता हूँ अर्थात साकार रूप से लोगों के सम्मुख प्रकट होता हूँ। श्लोक 8 अध्याय 4 ज्ञानकर्मसंन्यासयोग श्लोक परित्राणाय साधूनां विनाशाय च धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि युगे युगे। दुष्कृताम भावार्थ साधु पुरुषों का उद्धार करने के लिए, पाप कर्म करने वालों का विनाश करने के लिए और धर्म की अच्छी तरह से स्थापना करने के लिए मैं युग युग में प्रकट हुआ करता हूँ। श्लोक नौ अध्याय चार। ज्ञानकर्मसंन्यासयोग श्लोक जन्म कर्म च मे दिव्यमेव यो वेति तत्त्वतः त्यक्त्वा देह पुनर्जन्म नैति मामेति सोर्जुन। भावार्थ है अर्जुन, मेरे जन्म और कर्म दिव्य अर्थात निर्मल और अलौकिक हैं। इस प्रकार जो मनुष्य तत्व से सर्वशक्तिमान सच्चिदानंदन परमात्मा आज अविनाशी और सर्वभूतों के परम गति तथा परम आश्रय हैं, वे केवल धर्म को स्थापन करने और संसार का उद्धार करने के लिए ही अपनी योगमाया से सगुण रूप होकर प्रकट होते हैं। इसलिए परमेश्वर के समान सुहृद, प्रेमी और पतित पावन दूसरा कोई नहीं है। ऐसा समझकर जो पुरुष परमेश्वर का अनन्य प्रेम से निरंतर चिंतन करता हुआ आसक्ति रहित संसार में बरतता है, वही उनको तत्व से जानता है, जान लेता है, वो शरीर को त्याग कर फिर जन्म को प्राप्त नहीं होता, किंतु मुझे ही प्राप्त होता है। श्लोक दस अध्याय चार। ज्ञानकर्म संन्यासयोग श्लोक वीतराग भय क्रोधा मन्मया मामुपाश्रिता बहवो ज्ञानतपस पूता मद्भावमागता। भावार्थ पहले भी जिनके राग, भय और क्रोध सर्वथा नष्ट हो गए थे और जो मुझ में अनन्य प्रेमपूर्वक स्थित रहते थे, ऐसे मेरे आश्रित रहने वाले बहुत से भक्त उपर्युक्त ज्ञान रूप तप से पवित्र होकर मेरे स्वरूप को प्राप्त हो चुके हैं। श्लोक ग्यारह अध्याय चार। ज्ञानकर्म संन्यासयोग श्लोक ये यथा मां प्रपद्यन्ते तांस्थै भजाम्यहं मम वर्तमानुवर्तन्ते मनुष्याः पार्थ सर्वशः। भावार्थ है अर्जुन, जो भक्त मुझे जिस प्रकार भजते हैं, मैं भी उनको उसी प्रकार भजता हूँ, क्योंकि सभी मनुष्य सब प्रकार से मेरे ही मार्ग का अनुसरण करते हैं। श्लोक बारह अध्याय चार। ज्ञानकर्मसंन्यासयोग श्लोक कांशतः कर्मणा सिद्धि यजन्त एह देवता क्षिप्रं ही मानुषे लोके सिद्धिर्भवति कर्मजा। भावार्थ इस मनुष्य लोक में कर्मों के फल को चाहने वाले लोग देवताओं का पूजन किया करते हैं, क्योंकि उनको कर्मों से उत्पन्न होने वाली सिद्धि शीघ्र मिल जाती है। श्लोक तेरह अध्याय चार। ज्ञानकर्म संन्यासयोग श्लोक चातुर्वर्ण्य मया सृष्टम गुणकर्म विभागशः तस्य कर्तारमपि मा विद्धय कर्तारमव्ययम। भावार्थ ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र इन चार वर्णों का समूह गुण और कर्मों के विभाग पूर्वक मेरे द्वारा रचा गया है। इस प्रकार उस सृष्टि रचनादि कर्म का कर्ता होने पर भी मुझ अविनाशी परमेश्वर को तू वास्तव में अकर्ता ही जान। श्लोक चौदह अध्याय चार।
ज्ञान कर्म संन्यासयोग श्लोक न मा कर्माणि लिम्पन्ति न मे कर्मफले स्पृहा इति मा योऽभिजानाति कर्म भिन्न स बध्यते। भावार्थ कर्मों के फल में मेरी स्पृहा नहीं है, इसलिए मुझे कर्म लिप्त नहीं करते। इस प्रकार जो मुझे तत्व से जान लेता है वह भी कर्मों से नहीं बंधता। श्लोक पंद्रह अध्याय चार। ज्ञान कर्म संन्यासयोग श्लोक एवं ज्ञात्वा कृत कर्म पूर्वैरपि मुमुक्षुभिः कुरु कर्मैव तस्मात्त्वं पूर्वैः पूर्वत्रं कृतं। भावार्थ पूर्वकाल में मुमुक्षुओं ने भी इस प्रकार जानकर ही कर्म किए हैं, इसलिए तू भी पूर्वजों द्वारा सदा से किए जाने वाले कर्मों को ही कर। श्लोक सोलह अध्याय चार। ज्ञान कर्म संन्यासयोग श्लोक की कर्म किम कर्मेति कव्योप्यत्र मोहिता तत्ते कर्म प्रवक्ष्यामि यज्ञात्वा मोक्ष से शुभा। भावार्थ कर्म क्या है और अकर्म क्या है, इस प्रकार इसका निर्णय करने में बुद्धिमान पुरुष भी मोहित हो जाते हैं, इसलिए वो कर्म तत्व मैं तुझे भलीभांति समझाकर कहूँगा, जिसे जानकर तू अशुभ से अर्थात कर्मबंधन से मुक्त हो जाएगा। श्लोक सत्रह अध्याय चार। ज्ञान कर्म संन्यासयोग श्लोक कर्मणो ह्यपि बोधव्यम बोधव्यम च विकर्मणः अकर्मंशच बोधव्यम गहना कर्मणो गतेः। भावार्थ कर्म का स्वरूप भी जानना चाहिए और अकर्मण का स्वरूप भी जानना चाहिए तथा विकर्म का स्वरूप भी जानना चाहिए, क्योंकि कर्म की गति गहन है। श्लोक अठारह अध्याय चार। ज्ञान कर्म संन्यासयोग श्लोक कर्मण्य कर्म यः पश्येद कर्मणि च कर्म यः स बुद्धिमान मनुष्येषु स युक्तः कृतकर्मकृत। भावार्थ जो मनुष्य कर्म में अकर्म देखता है और जो अकर्म में कर्म देखता है वह मनुष्यों में बुद्धिमान है और वो योगी समस्त कर्मों को करने वाला है। श्लोक उन्नीस अध्याय चार। ज्ञान कर्म संन्यास योग श्लोक योगी महात्मा पुरुषों के आचरण और उनकी महिमा। यस्य सवे समारंभाः कामसंकल्पवर्जिताः ज्ञानाग्निदग्धकर्माणः तमाहुः पंडितम बुधाः। भावार्थ जिसके संपूर्ण शास्त्र सम्मत कर्म बिना कामना और संकल्प के होते हैं तथा जिसके समस्त कर्म ज्ञानरूप अग्नि द्वारा भस्म हो गए हैं, उस महापुरुष को ज्ञानीजन भी पंडित कहते हैं। श्लोक बीस अध्याय चार। ज्ञान कर्म संन्यासयोग श्लोक त्यक्त्वा कर्मफलासंगं नित्य तृप्तो निराश्रयः कर्मण्यभिप्रवृत्ति नैव किंचित् करोति सह। भावार्थ जो पुरुष समस्त कर्मों में और उनके फल में आसक्ति का सर्वथा त्याग करके संसार के आश्रय से रहित हो गया है और परमात्मा में नित्य तृप्त है, वह कर्मों में भली भांति बरतता हुआ भी वास्तव में कुछ भी नहीं करता। श्लोक इक्कीस अध्याय चार ज्ञानकर्म संन्यासयोग श्लोक निराशीर्यच्चित्तात्मा त्यक्त सर्वपरिग्रहः शारीर केवलं कर्म कुर्वनाप्नोति किल्बिषम। भावार्थ जिसका अंतःकरण और इंद्रियों सहित शरीर जीता हुआ है और जिसने समस्त भोगों की सामग्री का परित्याग कर दिया है, ऐसा आशारहित पुरुष केवल शरीर संबंधी कर्म करता हुआ भी पापों को नहीं प्राप्त होता। श्लोक बाईस अध्याय चार ज्ञानकर्म संन्यासयोग श्लोक यदृच्छालाभ संतुष्टो द्वन्द्वातीतो विमत्सरः समः सिद्धावसिद्धौ च कृत्वापि न निबध्यते। भावार्थ जो बिना इच्छा के अपने आप प्राप्त हुए पदार्थ में सदा संतुष्ट रहता है, जिसमें ईर्ष्या का सर्वथा अभाव हो गया हो, जो हर्ष शोक आदि द्वंद्वों से सर्वथा अतीत हो गया है, ऐसा सिद्धि और असिद्धि में सम रहने वाला कर्मयोगी कर्म करता हुआ भी उनसे नहीं बधता। श्लोक तेईस अध्याय चार ज्ञानकर्म संन्यासयोग श्लोक गत्संगस्य मुक्तस्य ज्ञानावस्थित चेतसः यज्ञायाचरतः कर्म समग्रन प्रविलीयते। भावार्थ जिसकी आसक्ति सर्वथा नष्ट हो गई है, जो देहाभिमान और ममता से रहित हो गया है, जिसका चित्त निरंतर परमात्मा के ज्ञान में स्थित रहता है, ऐसा केवल यज्ञ संपादन के लिए कर्म करने वाले मनुष्य के संपूर्ण कर्म भलीभांति विलीन हो जाते हैं। श्लोक चौबीस अध्याय चार ज्ञानकर्म संन्यासयोग श्लोक फल सहित पृथक पृथक यज्ञों का कथन। ब्रह्मार्पण ब्रह्म हविब्रह्माग्नि ब्रह्मणाहुतम ब्रह्मैव तेन गंतव्यम ब्रह्मकर्म समाधना। भावार्थ जिस यज्ञ में अर्पण अर्थात सुवा आदि भी ब्रह्म है और हवन किए जाने योग्य द्रव्य भी ब्रह्म है तथा ब्रह्मरूप कर्ता द्वारा ब्रह्मरूप अग्नि में आहुति देना रूप क्रिया भी ब्रह्म है, उस ब्रह्मकर्म में स्थित रहने वाले योगी द्वारा प्राप्त किए जाने योग्य फल भी ब्रह्म ही है। श्लोक पच्चीस अध्याय चार ज्ञानकर्म संन्यासयोग श्लोक दैवमेवापरे यज्ञम योगिनः पर्युपास्ते ब्रह्माग्नावपरे यज्ञम यज्ञेन वोपजुह्वति। भावार्थ दूसरे योगीजन देवताओं के पूजन रूप यज्ञ का ही भलीभांति अनुष्ठान किया करते हैं और अन्य योगीजन पर ब्रह्म परमात्मा रूप अग्नि में अभेद दर्शन रूप यज्ञ द्वारा ही आत्मरूप यज्ञ का हवन किया करते हैं, पर ब्रह्म परमात्मा में ज्ञान द्वारा एक ही भाव से स्थित होना ही ब्रह्मरूप अग्नि में यज्ञ द्वारा यज्ञ को हवन करना है। भावार्थ अन्य योगीजन श्रोत आदि समस्त इंद्रियों को संयम रूप अग्नियों में हवन किया करते हैं और दूसरे योगी लोग शब्दादि समस्त विषयों को इंद्रिय रूप अग्नियों में हवन किया करते हैं। श्लोक सत्ताईस अध्याय चार। ज्ञानकर्म संन्यासयोग श्लोक सर्वाणीन्द्रिय कर्माणि प्राणकर्माणि चाप्रे आत्मसंयम योगाग्नौ जुह्वति ज्ञानदीपिते भावार्थ दूसरे योगीजन इंद्रियों की संपूर्ण क्रियाओं और प्राणों की समस्त क्रियाओं को ज्ञान से प्रकाशित आत्म संयम योग रूप अग्नि में हवन किया करते हैं। सच्चिदानंद घन परमात्मा के सिवाय अन्य किसी का भी न चिंतन करना ही उन सब का हवन करना है। श्लोक अट्ठाईस अध्याय चार। ज्ञान कर्म संन्यास योग श्लोक द्रव्य ज्ञास्तपोयज्ञा योगय ज्ञास्थाप स्वाध्याय ज्ञान्यज्ञाश्च यत्यः संशित व्रताः भावार्थ कई पुरुष द्रव्य संबंधी यज्ञ करने वाले हैं, कितने ही तपस्या रूप यज्ञ करने वाले हैं तथा दूसरे कितने ही योग रूप यज्ञ करने वाले हैं, कितने ही अहिंसादि तीक्ष्ण व्रतों से युक्त यतरशील पुरुष स्वाध्याय रूप ज्ञान यज्ञ करने वाले हैं। श्लोक उनतीस तीस अध्याय चार। ज्ञान कर्म संन्यास योग श्लोक अपाने जोवती प्राण प्राणेपन तथा प्राणापानगति रुद्ध्वा प्राणायाम प्रायणाः अपरे नियताहाराः प्राणाप्राणेषु जुह्वति सर्वेप्येते यज्ञविदो यज्ञक्षपितकल्मषाः भावार्थ दूसरे कितने ही योगीजन अपान वायु में प्राणवायु को हवन करते हैं, वैसे ही अन्य योगीजन प्राणवायु में अपान वायु को हवन करते हैं तथा अन्य कितने ही नियमित आहार गीता अध्याय छह श्लोक सत्रह में देखना चाहिए करने वाले प्राणायाम परायण पुरुष प्राण और अपान की गति को रोककर प्राणों को प्राणों में ही हवन किया करते हैं। ये सभी साधक यज्ञों द्वारा पापों का नाश कर देने वाले और यज्ञों को जानने वाले हैं। श्लोक इकतीस अध्याय चार। ज्ञानकर्म संन्यासयोग श्लोक यज्ञ शिष्टामृतभुजो यान्ति ब्रह्मा सनातन नायम लोकोस्त्ययज्ञस्य कुतोऽन्यः कुरुस्तम भावार्थ है कुरुश्रेष्ठ अर्जुन, यज्ञ से बचे हुए अमृत का अनुभव करने वाले योगीजन सनातन परब्रह्म परमात्मा को प्राप्त होते हैं और यज्ञ न करने वाले पुरुष के लिए तो यह मनुष्यलोक भी सुखदायक नहीं है, फिर परलोक कैसे सुखदायक हो सकता है। श्लोक बत्तीस अध्याय चार। ज्ञानकर्म संन्यासयोग श्लोक एवं बहुविधा यज्ञा वित्ता ब्रह्मणो मुखे कर्मजान विद्धि तांसवनेव ज्ञात्वा विमोक्ष्यसे भावार्थ इसी प्रकार और भी बहुत तरह के यज्ञ वेद की वाणी में विस्तार से कहे गए हैं। उन सबको तू मन, इंद्रिय और शरीर की क्रिया द्वारा संपन्न होने वाले जान, इस प्रकार तत्व से जानकर उनके अनुष्ठान द्वारा तू कर्म बंधन से सर्वथा मुक्त हो जाएगा। श्लोक तैंतीस अध्याय चार। ज्ञान कर्म संन्यास योग श्लोक ज्ञान की महिमा श्रेयान द्रव्यमयाद्यज्ञाज्ञान परतप सर्व कर्माखिल पार्थ ज्ञाने परिसमाप्यते भावार्थ है परंतप अर्जुन, द्रव्यमय यज्ञ की अपेक्षा ज्ञान यज्ञ अत्यंत श्रेष्ठ है तथा यावन मात्र संपूर्ण कर्म ज्ञान में समाप्त हो जाते हैं। श्लोक चौंतीस अध्याय चार। ज्ञान कर्म संन्यासयोग श्लोक तद्विद्धि प्रणिपातेन परिप्रश्नेन सेव्या उपदेशन्ति ते ज्ञान ज्ञानिनस्तत्वदर्शिनः। भावार्थ उस ज्ञान को तू तत्वदर्शी ज्ञानियों के पास जाकर समझ, उनको भली भांति दंडवत प्रणाम करने से, उनकी सेवा करने से और कपट छोड़कर सरलतापूर्वक प्रश्न करने से वे परमात्म तत्व को भली भांति जानने वाले ज्ञानी महात्मा तुझे उस तत्वज्ञान का उपदेश करेंगे। श्लोक पैंतीस अध्याय चार। ज्ञान कर्म संन्यासयोग श्लोक यज्ञात्वा न पुनर्मोहमेव यास्यसि पांडव येन भूतान्यशेषेण द्रक्ष्यस्यात्मन्यथो मयि। भावार्थ जिसको जानकर फिर तू इस प्रकार मोह को नहीं प्राप्त होगा तथा हे अर्जुन, जिस ज्ञान द्वारा तू संपूर्ण भूतों को निःशेष भाव से पहले अपने में गीता अध्याय छह श्लोक उनतीस में देखना चाहिए और पीछे मुझ सच्चिदानंद घन परमात्मा में देखेगा, गीता अध्याय छह श्लोक तीस में देखना चाहिए। श्लोक छत्तीस अध्याय चार। ज्ञानकर्म संन्यासयोग श्लोक अपि चेद्ज़ी पापभयः सर्वेभ्यः पापकृत्तमः सर्वं ज्ञानप्लवनैव वृजिन संतृष्यसि। भावार्थ यदि तू अन्य सब पापियों से भी अधिक तू पाप करने वाला है तो भी तू ज्ञान रूप नौक द्वारा निःसंदेह संपूर्ण पाप समुद्र से भलीभांति तर जाएगा। श्लोक सैंतीस अध्याय चार। ज्ञान कर्म संन्यासयोग श्लोक यटेधांसि समिदोऽग्निर्भस्मसात् कुरुतेऽर्जुन ज्ञानाग्निः सर्वकर्माणि भस्मसात् कुरुते तथा। भावार्थ क्योंकि हे अर्जुन, जैसे प्रज्वलित अग्नि ईंधनों को भस्ममय कर देता है, वैसे ही ज्ञानरूप अग्नि संपूर्ण कर्मों को भस्ममय कर देता है। श्लोक अड़तीस अध्याय चार। ज्ञान कर्म संन्यासयोग श्लोक न हि ज्ञानेन सदृशं पवित्रमेह विद्यते तत्स्वयं योग संसिद्धः कालेनात्मनि विन्दति। भावार्थ इस संसार में ज्ञान के समान पवित्र करने वाला निःसंदेह कुछ भी नहीं है। उस ज्ञान को कितने ही काल से कर्मयोग द्वारा शुद्धांतःकरण हुआ मनुष्य अपने आप ही आत्मा में पा लेता है। श्लोक उनतालीस अध्याय चार। ज्ञान कर्म संन्यासयोग श्लोक श्रद्धावल्लभते ज्ञान न तत्परः संयतेन्द्रियः ज्ञान न लब्ध्वा परा शांतिम चिरेणाधिगच्छति। भावार्थ जितेंद्रिय, साधन परायण और श्रद्धावान मनुष्य ज्ञान को प्राप्त होता है तथा ज्ञान को प्राप्त होकर वह बिना विलंब के तत्काल ही भगवत प्राप्ति रूप परम शांति को प्राप्त हो जाता है। श्लोक चालीस अध्याय चार। ज्ञान कर्म संन्यास योग श्लोक अज्ञस्व श्रद्धानश्च संशयात्मा विनश्यति नायं लोकोस्ति न परो न सुख संशयात्मनः। भावार्थ विवेकहीन और श्रद्धारहित संशययुक्त मनुष्य परमार्थ से अवश्य भ्रष्ट हो जाता है। ऐसे संशययुक्त मनुष्य के लिए न ये लोक है, न परलोक है और न सुख ही है। श्लोक इकतालीस अध्याय चार ज्ञानकर्म संन्यासयोग श्लोक योग सन्नयस्त कर्माण ज्ञान संन्यसंशयम् आत्मवन्तः न कर्माणि निबध्नन्ति धनंजय। भावार्थ हे धनंजय, जिसने कर्मयोग की विधि से समस्त कर्मों का परमात्मा में अर्पण कर दिया है और जिसने विवेक द्वारा समस्त संशयों का नाश कर दिया है, ऐसे वश में किए हुए अंतःकरण वाले पुरुष को कर्म नहीं बांधते। श्लोक बयालीस अध्याय चार ज्ञानकर्म संन्यासयोग श्लोक तस्माद् ज्ञान संभूत हृत्स्थ ज्ञानासिनात्मना चित्वान संशय योगमातिष्ठोतिष्ठ भारत। भावार्थ इसलिए हे भरतवंशी अर्जुन, तू हृदय में स्थित इस अज्ञान जनित अपने संशय का विवेक ज्ञान रूप तलवार द्वारा छेदन करके समत्वरूप कर्मयोग में स्थित हो जा और युद्ध के लिए खड़ा हो जा।